चाट मसाला एक ऐसा मसाला है जो किसी भी रेसिपी का स्वाथ दोगुना कर देता है आप चाट मसाला को फ्रूर्ट सेलैड, कोई भी चाट बना रहे हो उसमें यूज कीजिए दही बड़ा, मसाला पापड या फिर पानी पूरी के पानी में भी यूज कर सकते हो बनाना बहुत आसान और ये जल्दी से बन जाता है आप इसे काफी टाइम तक स्टोर करके यूज कर सकते हो तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी चाट मसाला बनाने के लिए यहाँ पर मैंने चार बड़े चमज जो है जीरा का लिया है चार बड़े चमज मैंने धनिया लिया है ये मैंने अमचूर पाउडर लिया है तो ये मैंने लिया है दो बड़े चमज साथी में एक छोटा चमज मैंने यहाँ पर काली मिर्श का लिया है चार मैंने यहाँ पर लोंग लिया है एक चोथाई चमच हेंग की ली है, यह अदरब का पाउडर है, जिसे सौंट भी कहते हैं, यह आदा चमच लिया है, एक बड़ा चमच यहाँ पर मैंने लिया है, सौंफ का, यह हमने काला नमक लिया है, तो यह हमने लिया है, एक बड़ा चमच, साथी में मैंने यहाँ पर दो तो ने हम पहले भून लेते हैं गैस अन करके कडाई को मैंने रख दिया है तो हमने अब कुछ मसाले भून लेने हैं भूनने से क्या होगा इनके अंदर की नमी जो है वो चली जाएगी और मसाले अच्छे से पीसे भी जाएगे तो सबसे पहले मैं इसमें डाल देती हूँ धनिया इसी के साथ हम डाल देंगे जीरा साथी में हम डालते हैं सौफ और हम डालेंगे अजवैन तो इन सारी चीजों को हमने हलके हलके लो टु मीडियम गैस पे भून लेना है आप कोई भी चटपटी चीज जब भी बनाओ तो अगर आप उसमें ये थोड़ा सा चाट मसाला डाल दोगे तो आपके उस डिश का स्वात जो है और भी बढ़ जाएगा तो चलिए इसे हम थोड़ा थोड़ा भून लेते हैं दो मिनिट के लिए तो मीडियों फ्लेम पे इसे सखते हुए दो मिनिट हो चुके है तो अब मैं क्या करूँगी इसमें डाल की यह मिर्च और साथी में जो हमने लॉंग लिये है वो भी हम डाल देते हैं तो इं दोनोग चीज चीजों को भी इसमें इसमें मिला के हम एक मिनिट और इसे सेक लेते हैं, तो यहाँ पर एक मिनिट और हो चुका है, तोटल हमने इसे कैसे है, तीन से चार मिनिट तक सेका है, तो गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर बंद कर देते हैं, और इसे हम पूरी तरह ठंडा करेंगे, ठंडा करने के बाद ही हमें इसे पीसना है तो वेट करते हैं इसके ठंडा होने का तो यहाँ पर सारे मसाले जो हैं बहुत अच्छे से ठंडे हो चुके हैं तो हम क्या करते हैं यह सारे जो हैं इस पॉट में ले लेते हैं इसे पीसते हैं अब हम और इसमें अब हम क्या करेंगे, अमचूर पाउडर डाल देंगे सारा, यह अद्रक का पाउडर है, लाल मेच पाउडर, यह काला नमक है जो चाट मसाले का बहुत ही बढ़िया टेस्ट देता है, तो यह हम इसमें डाल देते हैं, और साथी में हमने यहाँ पर एक चुथाई चमच जो है हें की लिए है, तो चलिए सारे मसाले को हम अच्छे से पीस लेते हैं, तो यहाँ पर हमारा मसाला जो है पीस चुका है, हमने इसमें काला नमक डाला था बट इसमें हमने नमक नहीं डाला था, तो क्या करना है आपने एक बार यह मसाला पीसने के बाद इसे तो यहाँ पर हमारा चात मसाला यहां रेडि हो गया है, यह देखिए कितना बढ़िया सा पीसके यह तयार हो गया है. तो इसे मैं नीकाल लेती हूं. और मिक्सर में पीसने के बाद यह थोड़ा सा क्या होता है? गरम हो जाता है. तो इसे हम ठंडा करके, फिर एक airtight container में भरके, इसे हम store कर सकते हैं और इसे फ्रिज में रखने की ज़रुत नहीं है, इसे आप इसी तरह से बाहर भी रखके अराम से store कर सकते हो, ये खराब नहीं होता है तो यहाँ पर हमारा चाट मसाला जो है, देखा कितना जल्दी से रेडी हो गया है, और इतना सारा बन के तयार हो गया है कुछ ही मिन्टों में तो उमीद करती हूँ फ्रेंज, आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी, रेसिपी पसंद आई है तो फ्रेंज, एक लाइक जरूर कर देना, और मेरे रेसिपी को अपने फ्रेंज और फैमिली के साथ शेर जरूर करना, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल बटन को जरूर दबाना जिससे आपको मेरे अगले रेसिपी की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी फिर जल्द ही मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ